मैं डाक्टर आर्पी सिंग हों में पती चुके सक आपको आपने यूट्यूब चैनल पर सखर करता हूँ एदि आपको किसी भी रोग से सम्मंदित कोई शमस्या हो तो मेरा वीडियो देखें मैंने अब तक लगभग सबी रोगों के लक्षान अन्रूप अफचार वाली वीडियो बना रखी है एदि आपको प्राम मर्स लेना हो तो मेरे क्लिनिक पर आएं मैं आपको होमियोपैती की दवा आरजेंटम मेटालिकम के सिम्टम्स और यूजेज बताने जा रहा हूँ अंग का दुबलापन धीरे धीरे सूकते जाना ताजी हवा की इच्छा दम फूलना या बढ़ जाने की समवेदना और बाई तरफ का दर्द इसकी मुख्य विसेशता है मुख्य कारेच्छेत्र बोलने के यंत्र और उनके योगिकों पर हड्डियों पर उपास्थी बंधनी पर केंद्रित है इन भागों में खून की छोटी नलिकाएं बंध हो जाती हो या सूक जाती हो या नासूर पैदा हो जाती हो उनमें यह बहुत लाप्रद है यह विकार धीरे धीरे आता है मगर बढ़ता जाता है स्वर नली भी इस ओस्दी का मुख्य प्रभाव छेत्र होती है इस दवा की सक्ती छै बिचूंड सबसे उप्युक्त मानी जाती है और उची सक्ती अधिक दोराना नहीं चाहिए धन्यवाद